So hello guys welcome back to another video. तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक एप्लीकेशन दिखाने वाला हूँ जो कि है पेटीएम गेटवे एप्लीकेशन। और इस पेटीएम गेटवे एप्लीकेशन को बनाने के लिए हमने किसी भी तरीके की पेड एक्सटेंशन को इस्तेमाल नहीं किया है। यहाँ पर जो भी तरीका है वो बिल्कुल फ्री ही तरीका है और इसका जो ए आई फाइल है वो भी मैं आपको बिल्कुल ही फ्री में दूंगा। लेकिन अभी भी इसमें थोड़ा बहुत काम बाकी है। एक फ़ाइल मैं आपको दूंगा, उसकी मदद से आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हो, तो उस पर थोड़े बहुत काम बाकी है। तो इसी वजह से गाइज़ यहाँ पर आज मैं आपको ये फाइल नहीं दूंगा, एक ट्यूटोरियल बना के मैं आपको इसका ये फाइल प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन इस वीडियो को देखो, आपको समझ में आ जाएगा कि पेटीएम गेटवे सिस्टम एक्चुअल में है क्या। सो गाइज़ पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको इंस्टामोजो पेमेंट गेटवे के बारे में बताया था, जहाँ पर मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया था कि कैसे आप इंस्टामोजो पेमेंट गेटवे अपने एप्लीकेशन के अंदर लगा सकते हो, फुल्ली सिक्योर तरीके से आप कैसे चेक कर सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं लिंक दे रहा हूँ, जब जाके ज़रूर से वीडियो को देख लेना। और गाइस हमने यहाँ पर जो पेटीएम गेटवे प्रोसेस को लगाया है, पेटीएम गेटवे सिस्टम को लगाया है, इसको हमने पिछले वाले तरीके को ही इस्तेमाल करके, थोड़ा बहुत इस्तेमाल करके हमने यहाँ पर लगाया है। वो मैं आपको कभी ट्यूटोरियल के अंदर बता दूंगा। अभी आप सिंपली एप्लीकेशन को देख लो और जान लो पेटीएम गेटवे एक्चुअली में है क्या। सो गाइस पेटीएम के अंदर पेमेंट रिसीव करने के लिए आप बहुत ज़्यादा तरीका है और उनमें से दो तरीके को शायद से हम हमारे एप्लीकेशन के अंदर इनपुट कर सकते हैं। एक है पेटीएम लिंक से पे कर पे करना और एक है गाइस पेटीएम गेटवे से पैसा रिसीव करना। ओके, तो आप यहाँ पर पेटीएम लिंक्स का क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको पता होगा, अगर आप पेटीएम बिजनेस एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तो आपको पता होगा कि जब हम पेटीएम लिंक की मदद से कोई मतलब किसी से पैसा रिसीव करते हैं तो वो लिंक एक ही बार काम करता है। दोबारा जब हम उस लिंक से पेमेंट करने जाए तो प्रॉपर लिंक पेड ऐसा बोल के आता है, ठीक है। और उसमें गाइस बेसिकली एक ही चीज़ से हम पे कर सकते हैं, शायद से पेटीएम वॉलेट से हम पे पे कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पेटीएम गेटवे सिस्टम है इसके अंदर हम मल्टीपल चीज़ें से पे कर सकते हैं, जैसे कि debit card, credit card, net banking और वॉलेट, यूपीआई, इससे हम पे कर सकते हैं, ठीक है, पेटीएम गेटवे सिस्टम के अंदर। तो बहुत सारा फ़र्क है पेटीएम लिंक और पेटीएम गेटवे के अंदर। और एक और बात, पेटीएम गेटवे के अंदर एक चीज़ होता है, लिंक एक्सपायर नहीं हो जाता, लिंक पेड ऐसे बोल के नहीं आता। आप जितनी बार पे करोगे उतनी बार ये आप रिसीव कर सकते हो, आपको लिंक को बार बार चेंज करने का कोई दरकार नहीं है। तो इसी वजह से अगर आप कोई एक एप्लीकेशन बना बनाना चाहते हो, स्टोर एप्लीकेशन बनाना चाहते हो, कुछ भी एप्लीकेशन बनाना चाहते हो जिससे आप यूज़र से पैसे लेना चाहते हो, तो यहाँ पर पेटीएम गेटवे लगाना सबसे ज़्यादा बेहतर रहेगा। ओके, सो मैंने आपको बहुत सारी बातें बता दी। अब चलो एप्लीकेशन को सीधा मैं टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। और एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर इस एप्लीकेशन के अंदर हमने किसी भी तरीके की पेड एक्सटेंशन का इस्तेमाल नहीं किया है। फुल्ली जो प्रोसेस है वो फुल्ली फ्री है, ठीक है। सो अब चलो एप्लीकेशन को मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ। सो ओपन करने के बाद यहाँ पर Paytm gateway by app helper बोल के यहाँ पर हमने इस एप्लीकेशन को बनाया है। तो यहाँ पर सिंपली मैं एक अमाउंट डालूंगा, जैसे कि मैं यहाँ पर अमाउंट डालता हूँ ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है। उसके बाद पे नाउ पे जब भी मैं क्लिक करूँगा तो दूसरा एक स्क्रीन ओपन हो जाएगा जहाँ पर हमारा जो पेमेंट है वो होगा। ओके, अब चलो मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ।
तो पे नाउ पे क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर जो हमारा पेज है वो गाइस लोड हो चुका है। आप कभी मतलब मल्टीपल तरीके से यहाँ पर पे कर सकते हो। सो मैं आपको कुछ चीज़ बता देना चाहता हूँ गाइस, यहाँ पर ये जो फॉर्म है ये अभी टेस्ट मोड पे है, ठीक है। सो मैंने आपको बोला था कि इसके ऊपर मैं दो तीन फाइल, एक फाइल आपको दूंगा, जिप फाइल, जिसकी मदद से आप इस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो वो मैं आपको कभी बाद में बताऊंगा। ओके, तो यहाँ पर जो बीस रुपये है ये सभी जो प्रोसेस है ये टेस्ट प्रोसेस पे होगा। तो इसी वजह से गाइस यहाँ पर मैं चलो पे करके दिखाता हूँ डेबिट कार्ड से। तो यहाँ पर डेबिट कार्ड के एक हमको सैम्पल नंबर मिलता है, मतलब कि एक डेमो, क्या बोलते हैं इसको, डेमो डेमो क्रेडिट कार्ड मिलता है, जिसका क्रेडिट नंबर है ये वाला। ओके, क्रेडिट कार्ड का नंबर ये रहा और एक्सपायर डेट मैं यहाँ पर दे देता हूँ। ओके, अब सी वी भी होगा वन टू थ्री, ठीक है। अब गाइस ये क्योंकि टेस्ट मोड के लिए है तो जब भी मैं पे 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 क्लिक करूँगा तो वहाँ पर बताएगा कि आप क्या इस पेमेंट को सक्सेसफुल करना चाहते हो या फेल करना चाहते हो, वो आपको दिखाता हूँ अभी। तो पे पे क्लिक करता हूँ मैं यहाँ पर। तो पे पे क्लिक करने के बाद क्योंकि गाइस देखो ये जो फॉर्म है ये पूरा डेमो फॉर्म है, तो इसी वजह से यहाँ पर बता रहा है कि आप पेमेंट को क्या सक्सेसफुल करना चाहते हो या फेल करना चाहते हो, आप यहाँ पर दे सकते हो। सो एप्लीकेशन को टेस्ट करने के लिए मैंने गाइस यहाँ पर इस जो पेटीएम डॉक्यूमेंटेशन है इसको हमने टेस्ट मोड पर रखा हुआ है अभी। तो अभी अगर मैं यहाँ पर पेमेंट सक्सेस पे क्लिक करूँ, सक्सेसफुल पे क्लिक करूँ, तो हमारा जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल होगा। और यहाँ पर गाइस देखो पेमेंट सक्सेसफुल बोल के एक नोटिफायर आ गया और यहाँ पर ओके का बटन आ गया, ठीक है। तो मैं आपको फिर से एक बार कर, करके दिखाता हूँ। तो देखो यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पर। तभी मैं फिर से पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो उसके बाद फिर से पेमेंट का पेज ओपन हो गया। अब मैं फिर से यहाँ पर दे देता हूँ, चलो ओके। अब मैं फिर से पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो पे पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखो ये वाला जो ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन गाइज इसलिए आ रहा है क्योंकि गाइज हमने यहाँ पर जो डॉक्यूमेंटेशन है पेटीएम का, उसको गाइज हमने क्या किया है, उसको हमने टेस्ट मोड पे रखा है, तो इस वजह से ये ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। लेकिन गाइज इसको जब मैं टेस्ट मोड पे हटा के लाइव मोड पे लेके आऊँगा तो ये वाला जो ऑप्शन है ये वाला ऑप्शन नहीं आएगा, सक्सेस फेलियर ये वाला ऑप्शन जो है गाइज वो यहाँ पर नहीं आएगा। ओके, वो डायरेक्टली गाइज चेक कर लेगा कि पेमेंट सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। तो पे नाउ पे जब भी वो क्लिक करेगा तो अगर ये लाइव मोड पे होगा तो ऑटोमेटिकली सक्सेस हुआ या फेल हुआ वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा, हमको यहाँ पर चूज़ करने की दरकार नहीं होगा। ये टेस्ट मोड पे है तो इसी वजह से ये दिखा रहा है। सो, मैंने पिछली बार इसको सक्सेस किया था, अब मैं चलो यहाँ पर फेल करता हूँ। तो फेल पे जब भी मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद देखो चेकिंग पेमेंट्स और उसके बाद देखो पेमेंट जो हमारा फेल हो गया। अब यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस का एक बटन आ गया, तो यहाँ पर अगर मैं कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली गाइस ये जीमेल पे चला जाएगा और साथ साथ यहाँ पर जो स्क्रीन है वो क्लोज हो जाएगा और यहाँ पर देखो पेमेंट फेल्ड ऐसे बोल के आ रहा है। तो चलो मैं एक और बार एक अमाउंट लिख के फिर से पे नाउ पे क्लिक करता हूँ।
अब गाइस यहाँ पर अगर मैं बैक पे आऊँ तो ऑटोमेटिक देखो यहाँ पर पेमेंट कैंसिल्ड बोल के आ गया, मतलब पेमेंट को हमने खुद से कैंसिल किया है, ठीक है। आप फिर से मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखो ऊपर बैक का एक बटन है, तो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पर देखो कैंसिल पेमेंट येस, तो अगर मैं येस पे क्लिक करूँ तो यहाँ पर देखो चेकिंग पेमेंट्स, उसके बाद देखो पेमेंट जो है वो फेल हो चुका है। ओके, तो ये जो एप्लीकेशन है और ये जो सिस्टम है पूरी तरीके से सिक्योर सिस्टम है, तो इसको आप इस्तेमाल करके अपने एप्लीकेशन के अंदर पेटीएम गेटवे को इनपुट कर सकते हो। फुल्ली फ्री है फाइल होगा, ट्यूटोरियल के साथ मैं आपको बना के दूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। सो गाइस, अगर आप चाहते हो कि इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करना, तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप पे जहाँ पर भी चाहो वहाँ पर शेयर कर सकते हो। और चैनल पर अगर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को अगर अच्छा लग गया तो लाइक करना, और इसका जो एपीके है इसको अगर टेस्ट करना चाहते हो तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ पर जाके टेस्ट कर सकते हो। सो, दोस्तों आई होप that guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ गया है तो लाइक जरूर करना वीडियो को, साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। सो गाइस बस आज के लिए इतना ही, मिलते होगा नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।